अस्सलाम वालेकुम, welcome to my channel. उम्मीद करती हैं आप सब लोग ठीक होंगे। आज आपके साथ में शेयर करी हूँ बहुत ही मज़ेदार सी seekh kabab karahi, बहुत ही इजी और बहुत ही झटपट सी रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बहुत ही यूनिक स्टाइल में बनाना आपको सिखाएंगे। फुल वीडियो देखें और एंजॉय करें अपनी फैमिली के साथ। ये आप चावल के साथ, रोटी के साथ सर्व कर सकते हैं, बहुत ही यम लगती है। अपनी फैमिली को खिलाएं बना के। अब आपको बनाने का तरीका बताएंगे। उसके लिए हमने चॉपर लिया है, इसमें हमने सीख कबाब का बैटर बनाना सिखाएंगे। हम एक मीडियम साइज़ का प्याज लिया है, थोड़े से हरा पुदीना डाल देंगे, थोड़ा सा हरा धनिया डाल देंगे, हरी मिर्चें डाल देंगे 3 से 4 बारीक कटी हुई, अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे 1 चमचा, एक अंडा डाल देंगे, आधा चमचा नमक, आधा चमचा कुटा हुआ गरम मसाला, 1 चमचा साबुत ज़ीरा, 1 चमचा लाल मिर्च कुटी हुई। सारी चीज़ें डाल के इसको अच्छी तरह से चॉपर में मिक्स करके चॉपर चला लें, जैसे 5 मिनट के लिए, जिससे मज़ेदार से सारी चीज़ें अच्छी तरह से चॉप हो जाएं। देख सकते हैं मसाला हमारा रेडी हो गया। अब इसमें हमने कीमा डाल देना है चिकन का। हमने ½ kg chicken का कीमा इस्तेमाल किया है। ये डाल के फिर से हमने इसको मशीन को अच्छी तरह से चला लेना है 5 मिनट के लिए, जिससे मज़ेदार सा हमारा बैटर रेडी हो जाए सीख कबाब का। जी आप देख सकते हैं मज़ेदार सा हमारा सीख कबाब का बैटर रेडी हो गया है। कितना ही मज़ेदार सा बना है, टेस्ट वाइज भी बहुत ही मज़ेदार से बनते हैं। आप ऐसे सीख कबाब बनाते जाएं, या आपके 12 से 15 सीख कबाब रेडी हो जाएंगे इस मटेरियल से। हम ऐसे ही सारे बनाते जाएंगे, आप देख सकते हैं। अब हम इसको फ्राई कर लेंगे। हमने पैन में इतना ऑयल डालना है जिससे अच्छी तरह से इसका कलर आ जाए और मज़ेदार से फ्राई हो जाए। इसको टर्न करते जाएंगे। फ्लेम को मीडियम से हाई पे रखेंगे, जिससे मज़ेदार से हमारा इसका कलर चेंज हो जाए और हमारे रेडी हो जाएंगे। फिर हम इसको बैटर में बनाएंगे तो उसमें अच्छी तरह से गल जाएंगे। हमने इसमें सिर्फ इसको कलर आने के लिए फ्राई करना है। जो आप देख सकते हैं हमारे सीख कबाब अच्छी तरह से फ्राई हो गए हैं। ऐसे ही हम दूसरे रेडी कर लेंगे। देख सकते हैं हमने सारे सीख कबाब रेडी कर लिए हैं, फ्राई कर लिए हैं। अब हमने कढ़ाई ली है, इसका हमने अच्छी तरह से ग्रेवी रेडी करनी है। हमने ½ कप कुकिंग ऑयल इस्तेमाल करना है।
अब इसमें 1 चमचा अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे। इसको अच्छी तरह से चमचे की मदद से चला लें जिससे मज़ेदार सा आपका फ्राई हो जाए अदरक लहसुन का पेस्ट। अब इसमें हमने 1 चॉप प्याज डाल देंगे स्मॉल साइज़ का। इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। जैसे चीज़ें डालते जाएँ मिक्स करते जाएँ। अब इसमें 1 चमचा साबुत ज़ीरा डाल देंगे। बहुत ही मज़ेदार सी ग्रेवी रेडी होगी हमारी। अब इसमें हम टोमेटो प्यूरी डाल देंगे। हमने 3 से 4 टोमेटो लिए थे, उसको हमने अच्छी तरह से ग्राइंड करके इसकी प्यूरी रेडी कर ली है। हमारी 1 कप समझी प्यूरी रेडी हुई है। इसको डाल के अच्छी तरह से मिक्स कर लें। अब इसमें 1 चमचा लाल मिर्च कुटी हुई डाल देंगे, आधा चमचा हल्दी, आधा चमचा नमक, आधा चमचा कुटा हुआ गरम मसाला। सारी चीज़ें डाल के इसको अच्छी तरह से टोमेटो प्यूरी के साथ मिक्स कर लें। फ्लेम को लो से मीडियम पे रखिएगा। देख सकते हैं कितने मज़ेदार से इसमें बबल आ रहे हैं। टेस्ट वाइज भी बहुत मज़ेदार से बनते हैं। इसमें आपने 1 गिलास जितना पानी डाल के इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। अब जैसे इसमें उबालना है, इसमें हमने कबाब डालते जाना है। कबाब डाल के इसको आपने 20 से 25 मिनट के लिए लो फ्लेम पे पकाना है, जिससे मज़ेदार सी आपकी ग्रेवी के साथ कबाब भी गल जाए और बहुत ही मज़ेदार सी seekh kabab karahi रेडी हो जाए आपकी। जब आप देख सकते हैं इसमें उबाल आ गए, इसको ढक्कन दे के छोड़ देंगे। जब आप देख सकते हैं 25 से 30 मिनट गुजर गए हैं, मज़ेदार सी हमारी seekh kabab karahi रेडी हो गई है। आप देख सकते हैं टेस्ट वाइज भी बहुत ही यम बनी है। आप रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इसको आप पे डिपेंड है कितना ड्राई करें, कितना आप उसको खुश्क करें। हमने इसमें कसूरी मेथी डाल देनी है 1 चमचा, इससे टेस्ट बड़ा मज़े का आता है। थोड़ी सी हरी मिर्ची डाल देंगे बारीक कटी हुई 1 से 2, थोड़ा सा हरा धनिया कटा हुआ। इससे लुक वाइज भी बड़ा अच्छा आता है और टेस्ट वाइज भी बहुत अच्छा लगता है। देख सकते हैं कितना मज़ेदार सा हमारा कबाब गल गया है। हम इसको रोटी के साथ सर्व करेंगे, आप चावल के साथ भी सर्व कर सकते हैं। बहुत ही मज़ेदार सा लगता है। उम्मीद करते हैं आपको रेसिपी पसंद आई होगी। ट्राई ज़रूर कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।